ओम नमः शिवाय हर हर महादेल शिव जी आपकी हर मनुकामना पूर्ण करें गुरु जी की भविश्यवानी चलिए जानते हैं मेश राशी आज का दिन नए लोगों से मिलने और उनके साथ दोस्ती करने के लिए अच्छा हो सकता है आज किसी विशेश व्यक्ती से मुलाकाद भी संभव है जो शायद सही लाइफ पार्टनर भी हो सकता है कुछ बदलाव करने के लिए यह सही दिन है करियर के बारे में बात करें तो आपकी सकारात्मक सोच आफिस में आपके साथियों पर अच्छा प्रभाव डालेगी इस से आपकी सफलता के दरवाजे खुलेंगे इसलिए अपनी तुरंत निरने लेने की क्षमता का पूरा प्रयोग करें अपनी सभी योगिताओं को प्रयोग करके अपने बहुस वसाथियों को खुश रखने की कोशिश करें व्यावसाएक मोर्चे पर आज आपको अपनी योगिता साबित करने के लिए सही योजना बना कर चलने से फाइदा होगा पढ़ाई में मन लगेगा आर्थिक स्थिती के बारे में बात करें तो किसी भी काम को पूरा करने के लिए सही नीती बना कर चलने की आपकी क्षमता और योगिता की बदौलत ही आप अपने लक्ष को पालेंगे और इस तरह आपके सामने आर्थिक लाब के भी अफसराएंगे अपनी इस योगिता का इस्तेमाल अपनी आर्थिक स्थिती को और मजबूत करने में करें प्यार के बारे में बात करें तो आप किसी के साथ संबंध में नहीं हैं तो अपने गुनों को पहचान कर वा आधार बना कर एक नई शुरुआत करें अपने को किसी के सामने प्रस्तुत करने से मत घबराईए आपको हैरानी भरा सुख़द एहसास हो सकता है स्वास्ते के बारे में बात करें तो आज आप उदास हो सकते हैं चुनोतियां भी होंगी परंतु अपना मूड बनाए रखें और अच्छा महसूस करने की कोशिश करें आज के दिन को बीतने दें कल फिर नई शुरुआत होगी दिन की समापती से पहले परिवार के किसी सदसे के लिए समय निकालें जिसे आपने लंबे समय से नहीं देखा है उनके समर्थन के लिए उनके प्रती अपनी प्रशंसा व्यक्त करें यदि आपके पास आज के दिन के लिए कुछ भी मेहित्वपूर्ण निर्धारित है तो इसे शाम चार बजकर पंदरह मिनट से पांच के बीच करें आज लाल आपका भागे शाली रंग है दिन के लिए आपका भागे अंख है तीन आज भागे नवासी प्रतिशत आपके पक्ष में रहेगा माता लक्षमी की पूजा करें और लक्षमी स्तोतर का पाठ करें व्रिशब राशी आपके जीवन में नए रिष्टे की आने की संभावना है हालांकि यह कोई जीवन साथी का रिष्टा नहीं होगा बलकि आपके करीबी दोस्त या आपका कोई मार्गदर्शक का रिष्टा होगा आपके जीवन में कोई ऐसा व्यक्ति प्रवेश कर सकता है जो आपका मार्गदर्शक बनेगा आप देखेंगे आप इस व्यक्ति के साथ कितनी उंचायों तक पहुंच पाएंगे और आप उस व्यक्ति का मार्गदर्शक बनने के लिए आभार प्रकट करेंगे करियर के बारे में बात करें तो अपनी प्रबंधन कला से आपको अपने लक्षों को प्राप्त करने की पूरी कोशिश करनी चाहिए हालांकी आपको वो लक्षे निर्धारित करने चाहिए जिन्हें प्राप्त किया जा सके और फिर उस दिशा में प्रयास करने चाहिए निरंतर अपने उत्पादन को बढ़ाने की आपकी इच्छा के परिनाम भी आपके हक में ही रहेंगे आर्थिक स्थिती के बारे में बात करें तो आप अपनी तक्नीकी योगिता के दम पर लंबे समय से लटकी किसी समस्या से निजात पालेंगे इससे आपको अच्छा खासा आर्थिक लाब भी होगा इससे आपको नकेवल शाबाशी मिलेगी बल्कि आप खुद महसूस करेंगे कि आपकी कमाने की इक्षमता भी बर रही है मेहनती लोगों को उनकी मेहनत का मीठा फल मिलेगा शायद पदोनती मिले आप इस समय सिर्फ रुपे पैसे का फाइदा ना देखें क्योंकि आज नहीं तो कल यह तो मिलना ही है वह वेतम व्रिद्धी के रूप में भी हो सकता है प्यार के बारे में बात करें तो आपके रूमांटिक जीवन में गलतफ हमी वा मदभेद के कारण कल होने की संभावना है अपने किसी विश्वास्पून दोस्त को सुलह कराने को कहें समय के साथ ही संबंद सामाने होंगे स्वास्ते के बारे में बात करें तो आज आप कुछ विचलित रहेंगे शान्ती से काम ले और इसका कारण सोचें और इसी के आधार पर कोई हल निकालें आज के दिन गुलाबी रंग के वस्त्र धारन करें सकारात्मक विचार मिलेंगे दो फर एक बजकर तीस मिनट से दो बजकर बीस मिनट का समय बहुत ही शुब है किसी भी मेहित्व पूर्ण कारे करने के लिए दिन के लिए आपका भागे अंक है तीन आज भागे 88 प्रतिशत आपके पक्ष में रहेगा हनुमान मंदिर में घी का दीब जलाए मिथुन राशी के जातकों को आज किसी कठिनाई की परीक्षा से गुजरना पड़ सकता है यह मुश्किल लग सकता है लेकिन आप किसी भी कठिन परिस्थिती से बाहर निकलने में सक्षम होंगे आज अपने विकल्पों को खुला रखना सुनिश्चित करें बहुत सारे अफसर आपके सामने भी आ सकते हैं लेकिन आपको बुद्धिमानी से चैन करने की आवशक्ता है और अन्यकारकों को आपके अनिथा अच्छे निर्ने लेने के निर्ने पर हावी नहीं होने देना चाहिए आपके पास जो विकल्प हैं उन्हें समझदारी से तौले करियर के बारे में बात करें तो आपकी संप्रेशन कला आकरशक व्यक्तित्व वविशम परिस्तितियों में भी आसानी से काम कर लेने की क्षमता के कारण व्यावसाइक छेतर में आपको सफलता मिलेगी इस से प्रेरना लेकर और मेहंत से काम करने की कोशिश करें अपने सातियों की सकारात्मक प्रतिक्रिया के कारण आप और जोश से काम कर सकेंगे आर्थिक स्थिती के बारे में बात करें तो आप पर आर्थिक दबाव चाहे जैसा हो आप अपनी क्षमता से उन दबावों को जहल जाएंगे बस आप अपना लक्षे निर्धारित कीजिए उसके लिए एक ठोस योजना बनाएए उस योजना पर काम कीजिए देखिए आप सामने आई एक एक आर्थिक चुनोती का जमकर सामना करते हुए आप अपने लक्षे को छू लेंगे प्यार के बारे में बात करें तो आज आप फैसला करेंगे कि अपने साथी के साथ संबंद लंबे समय तक चलाएं अत्वा नहीं अपनी इच्छाओं को व्यक्त करने वर निर्ने लेने के लिए यह उत्तम समय है स्वास्थे के बारे में बात करें तो आज आप बहुत कोमल और विनम रहें आपकी दिमाग की स्थिती आपके स्वास्थे में योगदान दे रही है आप आराम पर ध्यान दे यह आपके लिए हितकर होगा फिरोजा दिन के लिए आपका भागे रंग है दिन के लिए आपका भागय अंख है तीन दो फ़र बारह बज़कर तीस मिनट से दो फ़र दो के बीच का समय किसी नए प्रोजेक्ट को शुरू करने के लिए बहुत शुब रहेगा आज भागय 73 प्रतिशत आपके पक्ष में रहेगा मचलियों को आटे की गोलियां खिलाएं करक राशी आज का दिन आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा आपको आशावादी बना देगा क्योंकि आप किसी अच्छी खबर की आने की उम्मीद कर रहे हैं करियर के बारे में बात करें तो अपनी सफलता के रास्ते में आने वाली बाधाओं को आपको अपने व्यावसाएक अनुभव से दूर करने की कोशिश करनी चाहिए थोड़ी सी कोशिश से ही परेशानी हमेशा के लिए दूर हो सकती है चोटी मोटी परेशानियों से हार करना बैठेन बलकि हिम्मत से आगे बढ़ते रहें हर किसी को कभी ना कभी परेशानियों का सामना करना पड़ता है लेकिन समझदार लोग इनकी परवाह नहीं करते और जीवन में आगे ही बढ़ते रहते हैं आर्थिक स्थिती के बारे में बात करें तो आर्थिक मामलों में आपको अच्छे नतीजे मिलेंगे आर्थिक मामलों में आपकी लगातार मेहंत रंग लाएगी अपनी अच्छी सफलता के लिए अच्छी योजना बना कर चलना बेहतर होगा अपनी हिम्मत बनाए रखें, कड़े कदम उठाएं, मेहंत करते रहें और धेरे भी रखें फिर देखिये दुनिया आपकी मुठी में है आपकी आर्थिक स्थिती में पिछले कुछ दिनों से सुधार होगा, आज आप पासकते हैं, कि जिसका काम में आपने मेहंत की है, उससे सही आपको लाब मिल सकता है विफसाईयों को अपने लक्ष को प्राब्त करना चाहिए और उसके लिए निरंतर प्रयास करते रहना चाहिए, किसी भी प्रयास से डर्णा नहीं चाहिए, क्योंकि इसके जरियाँ वास्तव में अपनी आए बढ़ा सकते हैं प्यार के बारे में बात करें तो अपने साथी से आज स्नेह की प्राप्ती होगी जो लंबे समय से संबंध में हैं वे इस बात पर गर्व करेंगे जो संबंध में नहीं हैं वे नए साथी से बहुत जल्दी मिल सकते हैं आज अविवाहित लोग भागेशाली हो सकते हैं क्योंकि विप्रीत लिंग आपकी आकर्शन पर किसी का ध्यान नहीं जाएगा स्वास्ते के बारे में बात करें तो अंचाहा तनाव कम करें वरना आपके स्वास्ते पर असर पढ़ सकता है ज्यादा तनाव से आप बीमार पढ़ सकते हैं जिसका असर अलप अवधी या लंबे में देखा जा सकता है योग और ध्यान करने से आराम मिलेगा और स्वास्ते सुद्रेगा पीला रंग आज आपके लिए बहुत ही शुब है दिन के लिए आपका भागय अंख है तीन शुब काम करने के लिए दो फर तीन से शाम पांच का समय बहुत ही अच्छा है आज भागय सत्तर प्रतिशत आपके पक्ष में रहेगा जरूरत मंदों को वस्तर एवं भोजन दान करें सिंग राशी आपको कुछ नकारात्मक व्यवहारों से सावधान रहने की आवशक्ता है आज के दिन और जो आज आपके परिवार या सामाजिक अस्तित्व में होने की संभावना को व्यक्त कर सकता है आपको कुछ अजीब स्थिती में डाल सकता है और आज आपके लिए उनके साथ एक बहुत ही जराब टकराव की संभावना हो सकती है ये कुछ मामूली बात होगी आपको सक्रिय रहने की आवशक्ता है और मित्रों और परिवार के साथ इस बारे में बात करने की आवशक्ता है कि वे आज कैसा महसूस कर रहे हैं और आप किसी भी ऐसी परेशानी को दूर करने में सक्षम हो सकते हैं जो आपको दिखेगी भी नहीं करियर के बारे में बात करें तो कारेक्षेत्र में अपनी मेहंत वा इमानदारी से ही आप बढ़ते काम के बोज को संभाल पाएंगे आपकी मेहंत से आपको वा आपकी संस्था दोनों को ही लाब होगा काम में कुताही करने पर संस्था इसे आपकी कमजोरी के रूप में ले सकती है इसलिए निरंतर प्रयास जारी रखें भविश में आपको इससे लाब जरूर होगा आर्थिक स्थिती के बारे में बात करें तो अपने द्रिर संकल्प और निर्ने लेने की क्षमता के बल पर आप आर्थिक मोर्चे पर आई चुनोतियों से निबट लेंगे जहां तक रूपे पैसे का सवाल है जरूरी है कि आप जल्दी फैसले लें बेमतलब के कामों और बातों में समय जाया करने से आपका ही आर्थिक नुकसान है सफलता के लिए जरूरी कदम उठाएं प्यार के बारे में बात करें तो रूमान्स के लिए यह अच्छा समय है अपने प्रेमी के साथ बाहर जाकर समय बिताएं आपके परिवार के लोग जो पहले इस संबंद के खिलाफ थे वे भी अब इस हक में है इस सकारात्मक बदलाव का आनंद उठाईए स्वास्थे के बारे में बात करें तो आज आप मानसिक तनावों से घिर सकते हैं जिदंगी कभी चुनोती पून भी बन जाती है इसलिए आप धेरे न छोड़े और अपने चेहरे पर हंसी बरकरार रखें खुद को समझाएं कि कोई परेशानी बड़ी नहीं हो सकती और आप में हमेशा उसे हराने की क्षमता है बैंगनी दिन के लिए भागे शाली रंग है दिन के लिए आपका भागे अंख है तीन दो पर दो से तीन के बीच मेहित्व पूर्ण कारे करना सकारात्मक परिनाम लाएगा आज भागे इक्यासी प्रतिशत आपके पक्षमे रहेगा क्रिश्ना भगवान को माखन में श्री का भोग लगाए कन्या राशी आप खुद को आत्म विश्वासी महसूस करेंगे और आपके आत्म विश्वास में वृद्धी होगी आप अपने लाब के लिए इसका इस्तेमाल कर सकते हैं निश्चित रूप से अपने दृष्टिकोन को सकारात्मक रखें और अपनी आत्मा आश्वासन से अपने आसपास के लोगों को प्रभावित करते रहे अपनी योजना को पूरा करने के लिए आपको अपने अधीनस्त कर्मचारियों की सलाह पर भी ध्यान देना चाहिए आपकी सफलता से सभी को लाब मिल सकेगा आपकी खुद को एक तरफ रख कर दूसरों के विचार से काम करने की क्षमता के कारण ही आपकी पूरी टीम को लाब मिल सकेगा अपने बहुआयामी व्यक्तित्व के बल पर आपको आर्थिक लाब मिलेगा यही नहीं कैरियर में भी अच्छे मौके मिलेंगे एक आर्थिक लक्षे निर्धारित करके चलने से आपको सफलता हासिल करने में आसानी होगी कड़ी मेहंत की बड़ी जरूरत है सकारात्मक सोचने से बल मिलता है नकारात्मक सोच से आप अपना ही नुकसान करेंगे और अपना आर्थिक लक्षे भी हासिल नहीं कर पाएंगे अगर आप कोई जमीन या संपत्ती खरीदना चाहते हैं तो उसके लिए आगे बढ़े यह बहुत ही अच्छा समय है इस समय आपको बहुत ही अच्छा सौदा मिल सकता है इस समय आप जिस भी व्यक्ती से मिलेंगे आप उनसे प्रभावित होंगे ऐसा अफसर आपको छोड़ना नहीं चाहिए आज आपका साथी आपको प्यार के इधहार से हैरान कर देगा आप दोनों ने संबंध सुधारने के लिए जो प्रयास किये हैं यह उसी का फल है आप भी प्रेम प्रदर्शित करें वा अपने प्रेमी के लिए कुछ आश्चरेजनक परिस्थितियां पैदा करें इस से आपके संबंध को नई गहराई मिलेगी आज आप थोड़ी सी ठकावट महसूस कर सकते हैं आज आप घबराए हुए हैं और इसका कारण ढून रने में भी असर मत हैं आप वजह ढून रने की कोशिश न करें आराम करें और गहरी सांसें ले ता कि आप हर समय अच्छा महसूस करें यह वक्त गुजरते ही आप फिर से पहले जैसी स्थिरता महसूस करेंगे पीले रंग के वस्त्र पहने दिन के लिए आपका भागय अंख है तीन शुब काम करने के लिए दो फर एक बज़ कर पंदरह मिनट से दो का समय बहुत ही शुब है आज भागय तिरासी प्रतिशत आपके पक्ष में रहेगा गाय को गुर रोटी खिलाएं तुला राशी आप में से कुछ लोग आज खुद को अगोचर या बेकार मेहसूस करेंगे आपको इन सबका सामना करना होगा खुद को लगातार ये याद दिलाकर कि आप जो भी कारे करे उसमें बेहतर बने सिर्फ उन्ही कारियों की जिम्मेदारी ले जो आप कर सकते है समय के इस क्षन में थोड़ा निजी समय की अती आवशकता है इस समय आपको अपने सपनों को समझ कर उन्हें पूरा करने के लिए बहुत मेहंद करनी चाहिए अगर इसके लिए आपको यात्रा भी करनी पड़े तो भी पीछे ना हटे कार्यक्षेत्र में भी विशम परिस्थितियों का सामना करने के लिए आपको पूरी हिम्मत से काम लेना चाहिए अपनी सकारात्मक सोच वह हिम्मत के बल पर आप आसानी से इनका सामना कर सकेंगे अच्छी और आरामदे जिन्दगी की आपकी चाहत आपको वह उर्जा देगी की आप पलपल बदलते समय के साथ कदम मिला कर चल सके किसी भी तरह की आर्थिक चुनोती से निपटने के लिए आप में योगिता है अपनी अच्छी आमदनी के लिए आपको मेहंत के साथ साथ एक सही योजना बना कर भी चलना होगा अपना आर्थिक लक्ष हासिल करने के लिए आपको खुद ही पेहल करनी होगी हाँ योजना बनाने और उस पर अमल करने में बेशक आप दूसरों की सहायता ले सकते हैं आज आप वा आपके साथ ही के लिए रोमान्स भरा दिन है यदि आप अकेले हैं तो बाहर निकल कर लोगों से मिले यह सोचें कि आप अपनी प्रेम भावनाओं को किस तरह अपने प्रेमी से व्यक्त कर सकते हैं तनाव के कारण आपकी दिमागी शांती चिन जाएगी आप किसी से अपने दिल की बात करें चाहे वह आपकी मदद करे या न करे रुकावटे आपको तनाव देंगी इसलिए चिंता न करें और अपनी परेशानियों को दूसरों से बाटे दिन के गुजरते ही आप खुद को मेहित्व पूर्ण कारे करने के लिए पुनह प्रोचसाहित महसूस करेंगे सुबह के ग्यारह से दो फर एक के बीच का समय आपके लिए अच्छा साबित होगा जिसमें गुलाबी रंग आपके शुब लिए रहेगा दिन के लिए आपका भागय अंख है तीन आज भागय नबे प्रतिशत आपके पक्ष में रहेगा बुन्दी का प्रसाध हनुमान जी को भोग लगाए व्रिष्चिक राशी आप देख सकते हैं कि एक दिंचर्या का पालन करना उप्योगी नहीं हो सकता है यह मानते हुए कि आप काम कर रहे है आपको अपने काम करने के तरीके में समायोजन करना चाहिए और अधिक अनुकूल होना चाहिए बस घबराने की इच्छा का विरोध करें और किसी भी चीज को अपने लक्षों से विचलित नहोने दें आपकी रचनात्मक सोच से व्यावसाइक छेतर में आपको काम करने के बहुत से मौके मिलेंगे आप में से कुछ लोगों को आपकी मेहंत के लिए एक अलग पहचान भी मिल सकती है अपने केरियर को उन्चाई पर ले जाने के लिए आपको अपनी सकारात्मक सोच का सहारा लेना चाहिए अपने द्रिड संकल्प और हिम्मत के दम पर आप अपनी आमदनी को बढ़ाने में सफल होंगे जरूरी है कि इस वक्त आप अपने काम पर ध्यान लगाए रखे अपने अनुभव और रचनात्मक उर्जा के सहारे आप अपना आर्थिक लक्षिपा लेंगे आर्थिक लाब के कुछ नए मौके अजमाएं इस दिशा में सकारात्मक उर्जा के साथ आगे बढ़े, सफलता मिलेगी अपने वरिष्ट सहयोगियों के साथ मधूर संबंद बनाए रखे किसी भी स्थिती में सही निर्ने लेने की अपनी क्षमता के कारण आपको आर्थिक फाइदा होगा आज आपको एक ऐसे व्यक्ति के साथ समय बिताने का मौका मिलेगा जिस से आप आगे चल कर प्रेम संबंद बना सकते हैं आपकी जिन्दगी में रोमान्स आने के लक्षन है इसलिए इस समय को व्यर्थ न गवाए आज आप महसूस करेंगे कि तनाव का स्तर बढ़ रहा है और उर्जा कम हो रही है आप किसी भी अन्चाही खबर से तनाव को बढ़ने न दे आप ठंडा दिमाग रखें और ज्यादा तनाव न ले थोड़ा योग और आराम करें तभी आप अच्छा फल प्राप्त का सकेंगे सुबह दस से दो फर बारह के बीच का समय आपके लिए भागेशाली माना जाता है बैंगनी अभी के लिए आपका शुबरंग है दिन के लिए आपका भागे अंख है तीन आज भागे 68 प्रतिशत आपके पक्ष में रहेगा बजरंग बान का पाठ करना लाभप्रद रहेगा धनुराशी आपको किसी भी गलत चीज को छोड़ने में आपकी मदद करेगा पॉजिटिव एनरजी महसूस कर पाएंगे आज आपको मेहित्वपून मामलों पर ध्यान केंद्रित करने में कठिनाई हो सकती है चिंता न करें क्योंकि किसी भी काम को करने में सक्षम होंगे कारेक्षेत्र में आपको अपनी सीमाओं को जाना चाहिए अगर काम आपकी सोच के अनुसार ना भी चले तो भी परेशान ना हो ये सारी परेशानियों अस्थाई हैं जो की समय के साथ अपने आप ही खत्म हो जाएंगी आपकी मेहंत और लगन आपके केरियर को बहुत उंचाईयों पर ले जाएगी और आपको बहुत लाब होगा समस्याओं से निपटने की अपनी क्षमता और धहरे के बल पर आप आर्थिक मुश्किलों से पारपा लेंगे अपना प्रदर्शन और कमाई की क्षमता को बढ़ाने के लिए सभी जरूरी बातों पर ध्यान दे और अपने आधी नस्थों की भी राए ले व्यवसाय में हर बड़ी में लिया गया कोई फैसला आपको नुकसान पहुंचा सकता है चटपट पैसा कमाने की बजाए टिकाव लाब के लिए सोचें सकारातमक सोचें नतीज़ा अच्छा होगा आज रोमांस के लिए अत्यंत सकारातमक समय है अपने प्रेमी को कार्ड आधी लिखकर भेजने के लिए आप इस कारे के लिए प्रसंसा पाएंगे आज आपके पास यह सोचने का समय है कि यह संबंद आपके लिए कितना सुखद वा आनंद दायक रहा आज आप अपने शारीरिक स्वास्थय पर नध्यान लगाकर अपने मानसिक सुधार पर ध्यान देंगे आज आप परेशान रहेंगे और आत्म विश्वास भी कम रहेगा अगर आप किसी परेशानी से जूद रहे हैं तो उसे खत्म करने का समय आ गया है आपका मूड गंभीर तो नहीं रहेगा मगर इससे दूसरे प्रभावित होंगे इसलिए आप आज कुछ समय निकाल कर इसका कारण जानने की कोशिश करें दो पर दो से चार के बीच कुछ भी मेहित्व पूर्ण योजना बनाएं सफेद रंग आज आपका लखी कलर रहेगा दिन के लिए आपका भागय अंख है तीन आज भागय 75 प्रतिशत आपके पक्ष में रहेगा लक्ष्मी जी को खीर का भोग लगाए मकर राशी कोशिश करें कि आज आप खुद को गलत वनुकसान देने वाले लोगों से बचाए आपका कोई दोस्त, सहकर्मी या जिसे आप बहुत अच्छे से जानते हो उनमें से कोई भी हो सकता है आप हर किसी पर यदीन न करें क्योंकि ये आपके लिए बेवजह मुसीब्तें खड़ी कर सकता है वहीं दूसरी तरफ, आज का दिन परिवारिक समस्याओं को दूर करने के लिए काफी अच्छा दिन है अपने परिवार का साथ दें तथा वो जो कह रहें है, उसको भी सुने ता कि आप बेहतर उपाए ढूंड सके अपने आसपास से सकारात्मक उर्जा लेने का प्रयास करें आपकी जिग्यासु प्रवृत्ती के कारण आपको अपने प्रयासों के परिणाम तुरंथ ही मिल सकेंगे अगर आप काम को नए तरीके से करना चाहते हैं, तो आपको रचनात्मक होना होगा आपके धहरे और समस्या को समझने की क्षमता के कारण हर काम में आपको सफलता मिलेगी अपने प्रयास में सफल होने के लिए आपको बात के हर पहलू पर विचार करना चाहिए और अपने अधीनस्तों की सलाह भी लेनी चाहिए आपकी रचनात मक्षमता आपको आर्थिक सफलता दिलाएगी, किसी अनुबवी साथी की सलाह भी कामाएगी लेक्को को अपनी योजना पर अमल करने के लिए आज का दिन बहुत अच्छा है आर्थिक लाब के जो मौके सामने आ रहे हैं, उनका सदुप्योग कीजिए इससे आपको अपनी योगिता साबित करने का मौका भी मिलेगा अब आपके हाथ में है कि आप इसका कितना फाइदा उठाते हैं आपकी रोमांटिक जिदंगी खिल रही है वह आप इसका आनंद उठा रहे हैं अपने प्रेमी को बाहर ले जाने पर पूनता का एहसास होगा यदि आप अपने प्रेमी को परिवार वालों से मिलाना चाहते हैं तो आज ही उचित समय है आज आप सिरदर्द और कम मानसिक उर्जा से ग्रस्त रहेंगे इसलिए सावधानी बढ़ते इन बीमारियों का कारण बढ़ता तनाव है जो की आप महसूस कर रहे हैं आप छोटी परिशानियों को सिरदर्द ना बनाएं और खुद को शान्त रखें योग करें जिससे तनाव कम होगा आज के लिए आपका शुब समय सुबह नौ से दस के बीच का है तो इस समय में अपना मेहित्व पूर्ण कारे करें सकारात्मक उर्जा वसो भागे के लिए आज आप पीला रंग पहनने की कोशिश करें क्योंकि ये रंग आज आपके लिए शुब है दिन के लिए आपका भागे अंख है तीन आज भागे तिहत्तर प्रतिशत आपके पक्ष में रहेगा गनेश जी को लड़ू का भोग लगाएं कुम्ब राशी आप आमतोर पर अपने रास्ते में आने वाली छोटी-छोटी बाधाओं और कठिनाईयों के कारण निराश हो सकते हैं इन बाधाओं से बचने के लिए कड़ी मेहंत करने के बावजूद कोई हल नहीं मिलेगा आपको हार नहीं माननी चाहिए जीवन में उतार चगाव आते रहते हैं आपको अनावश्यक रूप से निराश नहीं होना चाहिए आप शांत और धैरवान रहें आत्म विश्वास में वृद्धी ही आपकी व्यावसाइक सफलता की कुण्जी है खुद को नेता साबित करने के लिए आपको चुनोतियों को स्वीकार करने के लिए तियार रहना चाहिए काम को चलाने की आपकी आदत के कारण आपके काम का बोज़ वा मानसिक दबाव बहुत बढ़ सकता है इसलिए खुद पर भरोसा रखें और पूरी मेहंद से काम करें अपने काम में अपनी महारत के कारण आपको आज आर्थिक लाब की अच्छी खबर मिलेंगी असल में आप अपने नियोकता के लिए अच्छी कमाई करेंगे और बदले में वे आपको इसका इनाम देंगे केरियर और आर्थिक मामले में यह आपके लिए उपलब्दी है जिसके आप असली हकदार भी है सब आपकी मेहन से हुआ है इसका लुट्फ उठाएए आज अपने इंस्टिंक्ट पर भरोसा करें यदि आपको संदे है कि आपका प्रिय बटा पार्टनर या मंगेतर आपके साथ कम इमानदार है तो उसे एक तरफ अकेले में ले जाएं और इस मामले पर निजी तोर पर चर्चा करें इससे भागने का प्रयास न करें और कुछ आवशक प्रयास करें यह आपका तनाव पूर्ण समे रहा है जिसकी वजह से आपकी सेहत पर प्रभाव पड़ा है आज आपको महसूस होगा कि आप खुद को जरूरत से ज़्यादा आफिस के कारियों में व्यस्ट कर रहे है आज तनाव कम करें और पर्याप्त नींद के लिए समय निकाले आप अपने दिमाग तथा शरीर को आराम दे ताकि आप कल फिर से नई उर्जा के साथ काम शुरू कर सकें इसलिए आज चिन्ता न करें बाधाओं से बचने के लिए सुबह दस से ग्यारह बज़ कर तीस मिनट के बीच जरूरी काम कर सकते हैं नीला आज आपका लखी कलर होगा दिन के लिए आपका भागय अंख है तीन आज भागय 78 प्रतिशत आपके पक्ष में रहेगा माता सरस्वती की पूजा करें मीन राशी घरेलू मोर्चे पर आपके सामने जो भी मुद्दा प्रकट होगा वह आज से सुलजना शुरू हो जाएगा आज आपके परिवार्जनों के साथ आपका संबंद सुधरेगा इसलिए अपने समय का जितना हो सके लाब उठाएए आज आप आत्मप्रीक्षन की स्थिती में रहेंगे आप सोचेंगे की आप कितनी दूर आ चुके हैं, कितनी दूर और जाना है और आगे रास्ते में आपको और क्या मिल सकता है इससे भविश्य में आपको अपने कैरियर को आगे बढ़ाने में मदद मिलेगी कार्यक्षेत्र में बिना विचलित हुए आज आप अपने लक्षों का द्रिड़ता से पीछा करने में जुट जाएंगे प्रतिसपर्धी द्रिष्टिकोन आपको एक समूह से आगे ले जाने में मदद करेगा किसी भी कारे को करने पर आज आपको सफलता अवश्य मिलेगी क्योंकि भागे आपकी तरफ हैं रुपे पैसे को लेकर थोड़ा दबाव तो होगा पर आप अपने गंभीर प्रयासों से इससे पारपा लेंगे निवेश के मामले में आप कुछ नए प्रयोग करें और नए विचार और नए योजना पर भी विचार करें आपकी आर्थिक सफलता आपके खुद के निरने पर ही निर्भर करेगी इस मामले में दूसरों को दखल नहीं देने दे दिल की सुनिये सब अच्छा होगा दमपती को एक दूसरे से ठहराव वसंतुष्टी मिलेगी इस समय का आनंद उठाएं वशाम को साथी के साथ समय बिताने के लिए बाहर अवश्य जाएं कोई परेशानी आपका मानसिक तनाव बढ़ाएगी आपको अपनी भावनाओं पर ध्यान देना होगा जिससे आपका स्वास्थे बना रहे अपने तनाव को रोकने के लिए कुछ आवशक कदम उठाएं जिससे आप नकारात्मक परिस्थिती में जाने से बचें क्योंकि आपके स्वास्थे पर असर पड़ सकता है शाम साथ से रात नौ तक के बीट का समय आपके लिए भागेशाली चिनहित हो रहा है एस्ट्रयोगी जोतिशियों के अनुमान के अनुसार आज के दिन का शुब रंग आपके लिए हरा है इसलिए हरा रंग का कोई वस्त्र शुब संदेश के लिए धारन करे दिन के लिए आपका भागय अंख है तीन आज भागय असी प्रतिशत आपके पक्ष में रहेगा लाल चंदन का तिलक करें और हनुमान चालीसा का पाठ करें